Hello friend, welcome to my channel J D science classes में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम UP police constable re-exam के लिए जो है यूथ कंपटीशन टाइम्स बुक के जो है practice set हिन्दी के सॉल्व कर रहे हैं, तो आज का हमारा ये practice set number ten number होगा, ठीक है। तो इसके हम नाइन practice set करा दिए हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर वहाँ से नहीं देखें तो देख सकते हैं, ठीक है। और भी हैं, घटना चक्र भी हमने कराया है और कई बुक आप प्ले लिस्ट में कराए हैं, लगभग चार बुक की, तो वहाँ से आप रिवाइज कर सकते हैं प्ले लिस्ट से, ठीक है। तो आज हमारा ये री एग्जाम के लिए जो है दसवां practice set होगा, ठीक। तो आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। चलिए भाई, पहला प्रश्न कह रहे हैं कि पहला प्रश्न है संधि, संधि के कितने भेद होते हैं? तो आपको बताना है संधि के कितने भेद होते हैं। राइट आंसर आपका यहाँ हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा कौन सा भी, सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तीन भेद होते हैं। तीन भेद होते हैं, कौन कौन से? स्वर संधि होता है, ठीक है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, व्यंजन संधि और कौन सा होता है विसर्ग संधि। कौन सा? विसर्ग, विसर्ग संधि। तो ये तीन प्रकार की जो है आपकी क्या है संधि है, ठीक। तो यहाँ पे स्वर संधि क्या होता है अभी, जब दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार अथवा रूप परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं, ठीक है। और व्यंजन संधि, व्यंजन से स्वर अथवा व्यंजन के मेल से उत्पन्न विकार को हम व्यंजन संधि कहते हैं। और विसर्ग संधि किसे कहते हैं? विसर्ग के साथ किसी स्वर या व्यंजन के मेल से उत्पन्न विकार को विसर्ग संधि कहते हैं, ठीक है। और आपसे पूछा जाता है कि स्वर संधि के कितने भेद हैं या प्रकार हैं, तो ये आप बताएंगे पांच प्रकार हैं, ठीक है। कौन कौन से? यण संधि, गुण स्वर संधि, गुण स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि और कौन भी, और अयादि स्वर संधि, अयादि स्वर संधि। तो ये उसके जो है स्वर संधि के भी पांच भेद हैं। इतना आपको यहाँ याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है कहने कि पेट की अग्नि, पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द है। आपको यहाँ बताना है पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द, मतलब कई वाक्यों के लिए एक वाक्य आपको में बताना है। सही ऑप्शन आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा अभी, तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जठरा अग्नि जो है हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी नंबर आपका बिल्कुल यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। यही आपको पूछे कि समुद्र की अग्नि को क्या कहते हैं, तो आ, वो उसका ऑप्शन हो जाएगा ये बी वाला, बड़वा अग्नि हो जाएगा, ठीक है। और जंगल की अग्नि को दावा अग्नि कहते हैं, ठीक है, दावा अग्नि कहते हैं, ठीक। तो इस प्रकार आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन। अगला आपको बताना है चिर चीर का अर्थ क्या होगा। देखिए जब छोटी मात्रा लगी रहेगी और बड़ी की मात्रा में अंतर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है सही ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा।
तो देखिए चिर मतलब छोटी मात्रा लेकर रहेगा तो ये पुराना, और चीर का रहेगा क्या? कपड़ा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपको कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी नंबर यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन पुराना कपड़ा जो है सही ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। और देखिए यहाँ ऑप्शन है कहने कि नया पुराना, ठीक है। नया का अर्थ क्या होता है? नवीन। पुराना का अर्थ क्या होता है? प्राचीन, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। देखिए चर क्या होता है भाई? चर मतलब चलने वाला, और अचर मतलब क्या होता है? अचल, ठीक है। अचर माने अचल, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं अगला है, कहने की युग्म की कौन सी जोड़ी सही है? तो आपको बताना है कौन सी युग्म की यहाँ पर जोड़ी एकदम सही है, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए करें कि अचल और अचला, तो ऑप्शन नंबर यहाँ आपका सी नंबर यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए अचल का क्या अर्थ होता है भाई? स्थिर, तथा अचला का अर्थ होता है क्या? पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। और देखिए ये न्याय के अन्याय, ये क्या है? विलोम है, ठीक है, विलोम है। मान का अपमान क्या है? ये विलोम है। और धरा पृथ्वी एक दूसरे से क्या है? ये पर्यायवाची है, ठीक है। तो यहाँ पे युग्म की कौन सी जोड़ी सही है? तो ये ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला है, करें दिए गए विकल्पों में से अपेक्षा का अर्थ कौन सा है? तो अपेक्षा का अर्थ आपको बताना है, सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा। तो अपेक्षा का अर्थ क्या हो जाएगा भाई? सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर, अभिलाषा होता है, ठीक है। सही नंबर आपका यहाँ बी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, कहने की मरकट, मरकट का पर्यायवाची है, आपको यहाँ बताना है मरकट का पर्यायवाची होगा, सही ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा? कहने पानी, पुत्र, बंदर या मित्र, सही ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट, राइट हो जाएगा, बंदर, ठीक है। मरकट का पर्यायवाची बंदर है, ठीक है। तो और देखिए बंदर के कुछ पर्यायवाची हैं, कापी भी कहते हैं, ठीक है, कापी भी कहते हैं, वानर भी होता है, वानर भी होता है, ठीक है। सखा मृग होता है, ठीक है, सखा मृग भी, हरि भी बोलते हैं, ठीक है, हरि भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए और देखिए पुत्र का क्या भी, पुत्र का पर्यायवाची है, बेटा भी कहते हैं, आप जानते हैं, बेटा भी कहते हैं, सुत भी कहते हैं, ठीक है, सुत भी होता है, तनय भी होता है, तनय भी होता है, पूत भी कहते हैं, ठीक है, पूत भी कहते हैं, लड़का भी कहते हैं, ठीक है। और देखिए मित्र का आप जानते हैं सखा, दोस्त, यार, हम, हमदम, मीत भी कहते हैं, ठीक है। और देखिए भाई पानी का पर्यायवाची क्या है? अम्बु, पानी, अम्बु, अम्बु क्या भी पानी का पर्यायवाची है। जल, जल तो जानते हैं, नीर भी जानते हैं आप, ठीक है। सलिल पूछ, ये कई बार पूछा भाई सलिल किसका पर्यायवाची है, सलिल किसका पर्यायवाची है, तो आप बताएंगे पानी का, ठीक है। चलिए तो इसका ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला है। अगला प्रश्न करें कि आविर्भाव का समानार्थी क्या है? तो आविर्भाव का समानार्थी क्या होगा यहाँ पे आपको बताना है। राइट आंसर आपका हो जाएगा, सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अवतरण होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला है। अगला कहने की निर्माण का विलोम है, सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा। कहने की नाश होगा, ध्वंस होगा या विनाश होगा या उपयुक्त सभी। सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा क्या भी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ध्वंस होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला कहने की बड़ी ई प्रत्यय का प्रत्यय किस शब्द में नहीं है? देखिए नहीं वाला तो कई प्रकार से आपसे यहाँ पे प्रश्न बनते हैं, कभी आपको ऑप्शन के सामने सामने लगा देंगे या इसे तोड़कर रखेंगे मूल शब्द और प्रत्यय, या इनमें से पूछेगा किसमें प्रत्यय नहीं है लगा हुआ है, ठीक है। सही ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा अभी? देखिए यहाँ पे आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर, चमेली में प्रत्यय नहीं लिखा है, ठीक है। देखिए तेली में तेल मूल शब्द हो गया प्लस, क्योंकि प्रत्यय जो है बाद में लगता है, ठीक है, तो तेल जो है मूल शब्द हो गया, बड़ी क्या हो गया आपका प्रत्यय हो गया। साला देखिए कहाँ है अभी, और ये देखिए माला, तो मा ला प्लस बड़ी, ठीक है। और अलबेली, अलबेली में अलबेला मूल शब्द हो गया, अलबेला प्लस बड़ी के, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसमें ये जो है बड़ी ही प्रत्यय है, लेकिन चमेली में भाई ये आपका किसी प्रकार का प्रत्यय नहीं लगा है, ठीक है। चल आइए देखते हैं अगला है। कह रहे कि ढीठ शब्द का तत्सम है, सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा, धृष्टि जो है ढीठ का तत्सम हो जाएगा। अगला है, इनमें से कौन सा शब्द योग रूढ़ शब्द की श्रेणी में आता है? सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दशानन जो है यह जो है आपका कैसा शब्द भी योग रूढ़ शब्द है, ठीक है। देखिए योग रूढ़ शब्द जो है ये जो है बहुव्रीहि समास के सभी उदाहरण जो है योग रूढ़ योग रूढ़ शब्द के ही अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला करें कि राम सीता से सुंदर है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो आपको हमने बताया भाई जहाँ तुलना हो, समानता हो, अलगाव हो, ठीक है, भिन्नता हो, वहाँ पे कौन सा कारक होता है? देखिए यहाँ पे राम सीता से सुंदर है, देखिए से भी आया है और तुलना भी हुई है, तो आप जानते हैं कौन सा होता है भाई, ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यहाँ अपादान कारक हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर सही हो जाएगा। अपादान का कारक चिन्ह भी आप जानते हैं से आया ठीक होता है, ठीक है। हम्म, तो ये आपका बिल्कुल कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर सही हो जाएगा, अपादान कारक, ठीक है। तो कारक जानते हैं आप के कितने भेद हैं भाई, तो कारक के कुल आठ भेद होते हैं, ठीक है, आठ भेद होते हैं और उनके चिन्ह जो है आपको ध्यान रखना है। कर्ता का चिन्ह आप जानते हैं ने होता है, कर्म का को होता है, ठीक है, और करण का क्या होता है भाई, से के लिए, के से के द्वारा होता है, से के द्वारा होता है। और संप्रदान का क्या होता है, को के लिए होता है, को के लिए होता है। और अपादान का आप जानते से हो गया। और क्या भी बचा, संबंध बचा, का, की, के, ना, नी, ने, ठीक है। और अधिकरण क्या होता है, में, पर। और आठवां क्या है अभी, संबोधन जो है, अरे, ठीक है। ये इतना आपको यहाँ ध्यान रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, कहें कि जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, हो उसके लिए आपको बताना है एक शब्द। सही ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, इंद्रजीत कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए जितेंद्री किसे कहते हैं, जितेंद्री के लिए एक शब्द, ये भी एक शब्द है, इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने वाला क्या कहलाता है, जितेंद्री कहलाता है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला देखते हैं, करें किसी वाक्य में एक वचन का प्रयोग हुआ है। अच्छा, किस वाक्य में, किस वाक्य में एक वचन का प्रयोग हुआ है, ये आपको यहाँ बताना है। सही ऑप्शन हो जाएगा। देखिए लड़के लड़कों को मार रहे हैं, तो इसमें तो बहुवचन का प्रयोग हुआ है। लड़कों ने लड़कों को मारा, ये भी बहुवचन का प्रयोग है भी। लड़के ने लड़के को मारा, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी नंबर जो है सही हो जाएगा। यहाँ पे जो है एक वचन का प्रयोग हुआ है, लड़के ने लड़के को मारा, ठीक है। अगला है लड़के लड़के को मार रहे हैं, तो यहाँ पे ये भी बहुवचन हो जाए, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बिल्कुल यहाँ सी नंबर सही हो जाएगा।
अगला कह रहे हैं कि कह दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है, तो आपको नहीं वाला बताना है। राइट आंसर आपका यहाँ हो जाएगा। कहें कि चिल्का झील, तो चिल्का झील कैसी है, अच्छी है, अच्छा है, तो अच्छा अच्छी है, तो आप अच्छी अच्छा रहे रही लगा के स्त्रीलिंग विशेषण लगा के स्त्रीलिंग आप पहचानेंगे, ठीक है। सब्जी कैसी है भाई, अच्छी है, तो ये भी स्त्रीलिंग है, ठीक है। अनानास, तो ये आपका कैसा है, यही आपका ऑप्शन नंबर ही सी हो जाएगा, यह जो है पुल्लिंग शब्द है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न करेंगे, कौन सा संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है, तो आपको बताना है इसमें संयुक्त क्रिया का भेद इसमें से कौन नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा। तो देखिए अवकाश बोधक संयुक्त क्रिया है, निश्चय बोधक है और नित्यता बोधक, ये जो है संयुक्त क्रिया है, लेकिन यह है नाम बोधक जो है ये जो है संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल यहाँ सही हो जाएगा। अगला है, करें सतीश चंचल बालक है, इस वाक्य में चंचल शब्द है, चंचल शब्द है, आपको यहाँ बताना है। राइट आंसर आपका यहाँ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए चंचल आपका ऑप्शन नंबर ये बी हो जाएगा। चंचलता जो है सतीश की क्या है, ये विशेषता बता रहा है, तो चंचल सतीश जो है एक चंचल बालक है, तो यहाँ गुणवाचक विशेषण हो जाएगा चंचल में, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे चंचल शब्द जो है सतीश के गुणों को बता रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक। तो विशेषण आप जानते हैं कितने प्रकार के होते हैं भी, विशेषण जो है आपके चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से, गुणवाचक, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक और सार्वनामिक विशेषण। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला कह रहे हैं कि सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं, ये आपको यहाँ पता करना है। सही ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो सर्वनाम आप जानते हैं, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। छह प्रकार के जो है सर्वनाम के भेद हैं। कौन कौन, इसमें यह भी आपसे पूछा जाता है कि इसमें से ऑप्शन दे देगा कि इसमें से कौन सा सर्वनाम का भेद नहीं है, तो उनके नाम भी सबों को याद रखना है, ठीक है। तो कौन सा पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा कौन सा हो जाएगा निश्चयवाचक सर्वनाम, ठीक है, तीसरा हो जाएगा निजवाचक सर्वनाम, चौथा क्या हो जाएगा भाई संबंधवाचक सर्वनाम, पांचवा आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम और छठा क्या हो जाएगा प्रश्नवाचक सर्वनाम। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से एक की वर्तनी शुद्ध है, तो आपको इसमें बताना है शुद्ध वर्तनी वाला कौन सा इसमें शब्द है। सही ऑप्शन आपका हो जाएगा, करें कि ऑप्शन है करें कि अभ्यांतरिक, हाँ ये आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा सही आपसे पूछा है भी, ठीक है, शुद्ध वर्तनी ये बिल्कुल आपका अभ्यांतरिक गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी हो जाएगा निर अपराधनी जो है ये आपका जो है सही हो जाएगा, ऑप्शन डी बिल्कुल यहाँ सही हो जाएगा। और के देखिए निरोग की भी अशुद्ध है, अत्यधिक का भी अशुद्ध है, ठीक है, और अभ्यांतरिक का भी अशुद्ध है, ठीक है। तो इसके शुद्ध वर्तनी क्या हो जाएगा, अभ्यांतरिक का शुद्ध है क्या हो जाएगा, बड़ा आ रहेगा या त्रिक, ठीक है, ये शुद्ध हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे या में जो है बड़ा का मात्रा नहीं आएगा, ठीक है। और अत्यधिक में जो है ये देखिए या का बड़ा का मात्रा लगा दी है तो अत्यधिक होता है, ठीक है, अत्यधिक होता है, ठीक है, ये शुद्ध हो जाएगा। और निरोग में आप जानते हैं बड़ी मात्रा होता है, छोटी मात्रा नहीं होता है, ठीक है, निरोग, ठीक। तो इस प्रकार आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ ऑप्शन सही हो जाएगा और ये सब अशुद्धि, ठीक है। यहाँ अभ्यांतरिक में बड़ा का मात्रा या में बड़ा मात्रा नहीं रहेगा, ठीक, और अत्यधिक में जो है या में बड़ा मात्रा नहीं रहेगा, और निरोग में जो है आपका नी में ना में जो है बड़ी की मात्रा रहेगा, ठीक है। चल आइए देखते हैं अगला है, आइए देखते हैं अगला है, करें कि निम्न में संयुक्त व्यंजन कौन सा नहीं है, तो नहीं वाला आपको पकड़ना है। तो संयुक्त व्यंजन आप हमने आपको बताया है चार होते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कौन सा यहाँ सही हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा अभी सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, या जो है आपका कैसा है संयुक्त व्यंजन नहीं है, ठीक है, या जो है अंतस्थ व्यंजन है, ठीक है, अंतस्थ व्यंजन है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर ही बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए संयुक्त व्यंजन कौन है, छ है, त्रा है, ज्ञा है, ठीक, और सरा होता है, एक और होता है, ठीक है। तो ये चार जो हैं आपके संयुक्त व्यंजन है, ठीक। ये पूछा जाता है ये इनको ये जो है कैसे बने हुए हैं, तो छ जो है आपका किससे, का हलंत लगाएंगे प्लस सास, ठीक है, ठीक है, ये हो गया। और त्रा जो है ता हलंत प्लस रा से मिला है, ठीक है। और भी ज्ञा जो है ज्ञा जा हलंत प्लस इया से बना है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और सरा जो है सा प्लस रा, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, इनको कि इनको आपको कभी-कभी ऑप्शन में ऐसे ब्रेक करके दे देगा, कहेगा कि छा का किन शब्दों से मिलकर बना हुआ है, तो ये आपको या त्रा इनको भी ध्यान आपको रखना है कि ये किस किससे मिलकर बने हुए हैं, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो यह जो है आपका कैसा शब्द है, ये अंतस्थ व्यंजन है। तो ये अंतस्थ व्यंजन कितने हैं, चार होते हैं। कितने होते हैं भाई, चार होते हैं, या, र, ला और वा, ठीक है। और यहीं पे उस व्यंजन आप जानते हैं चार ही होते हैं, स, स, स और ह, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। आप देखते हैं भी, अब आपका देखिए छोटा सा एक गद्यांश है, अच्छा भी, बहुत अच्छा भी ये गद्यांश आपका दिया हुआ है, तो इसमें पढ़ लेते हैं। तो इसके कुछ प्रश्न जो भी हैं तो ये आप जानते हैं भी, इसमें से एक गद्यांश आएगा, उसमें कुछ प्रश्न रहेंगे पाँच, तो उसमें आपको जवाब देना रहता है उसी गद्यांश को पढ़कर, ठीक है। तो पहले आप प्रश्न जो है पढ़ लिया करें, तब गद्यांश पढ़ा करेंगे, ठीक है। तो आपको वहीं पे आंसर जो है एक ही बार में मिल जाएगा। चलिए देखिए यहाँ से करें कि निर्देश करें कि दिए गए गद्यांश के आधार पर प्रश्नों का उत्तर दीजिए। चलिए करें कि पढ़ते हैं भी।
कहें कि शिक्षा मनु, मनुष्य को मस्तिष्क और शरीर का उचित तालमेल करना सिखाती है। वह शिक्षा जो मानव को पाठ्य पुस्तकों के ज्ञान के अतिरिक्त कुछ गंभीर चिंतन न दे, यदि हमारी शिक्षा सुसंस्कृत, सभ्य, सच्चरित्र एवं अच्छे नागरिक नहीं बन सकती तो उससे क्या लाभ। सही कह रहे हैं कि आप पढ़े लिखे और उसका उस तरह से सभ्य नहीं बन पाए, सु सच्चरित्र नहीं बन पाए, सुसंस्कृत नहीं बन पाए, तो ऐसी शिक्षा से हमें क्या लाभ होगा। आगे करें कि सहृदय सच्चा परंतु अनपढ़ मजदूर उस स्नातक से कहीं अच्छा है जो निर्दयी है, निर्दय है और चरित्रहीन है। संसार के सभी वैभव और सुख साधन भी मनुष्य को तब तक सुखी नहीं बना सकते जब तक कि मनुष्य को आत्मिक ज्ञान ना हो। हमा, हमारे कुछ अधिकार और कर्तव्य भी हैं, ठीक है। शिक्षित व्यक्ति को कर्तव्यों का उतना ही ध्यान रखना चाहिए जितना कि अधिकारों का, ठीक है। भाई पता लगे अपने अधिकार के लिए तो बहुत लड़ रहे हो, लेकिन आपका जो कर्तव्य है बिल्कुल नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो दोनों को ध्यान रखना है आपको, कर्तव्य भी करिए और अपना अधिकार भी मत छोड़िए, ठीक है। चलिए देखते हैं भी, कहें कि कौन सा शब्द अन उपसर्ग से नहीं बना है, तो नहीं से आपको नहीं बना है, कौन सा हो जाएगा सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा, ठीक है। सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर सही हो जाएगा, अनपढ़, ठीक है, ठीक है। तो इसमें कौन सा उपसर्ग है भी, इसमें जो है अन उपसर्ग है, ठीक है, अन उपसर्ग है। तो यहाँ देखिए हलंत नहीं है, ठीक है। तो ये यहाँ पे देखिए हलंत लगा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो अनपढ़ में जो है अन उपसर्ग होता है, हलंत नहीं रहता, ठीक। और आपका जो है अनु अनु अपकार में जो है आपका क्या हो जाएगा भाई, इसमें जो है हलंत वाला लिख रहे थे, ठीक है, अन ऐसे रहेगा प्लस उपकार, ठीक है, उपकार रहेगा, ठीक है। और अनुपम में अनु अन अन प्लस उपम, ठीक है। और आपका अनुपयोगी का क्या हो जाएगा, अन हलंत प्लस आपका उपयोगी हो जाएगा, उपयोगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो अनपढ़ में जो है अन रहेगा, लेकिन देखिए इसमें हलंत नहीं लगा रहेगा, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल यहाँ ध्यान रखना है, ठीक है। और सब में हलंत लगा रहेगा, ठीक है। तो ऐसे आपको तोड़कर भी याद रखना है मूल शब्द और उपसर्ग, ठीक है। तो उपसर्ग आप जानते हैं पहले लगता है मूल शब्द के, ठीक है। आइए देखते हैं अगला करें कि मनुष्य तभी सुखी कहा जा सकता है जब, तो ये गद्यांश का ही प्रश्न है, सही ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा। तो कैसे करें उसे आत्मिक ज्ञान हो, तो आपने पढ़ा था भाई मनुष्य तभी सुखी होगा जब उसको आत्मिक ज्ञान होगा, ठीक। तो ऑप्शन ए ही बिल्कुल आपका सही हो जाएगा।
अगला देखते हैं भी, कहने की सुख साधन का विग्रह और समास है, तो ये आप जानते हैं इसमें कौन सा समास हो जाएगा अभी। तो यहाँ पे जहाँ योजक चिन्ह होता है इनका समास विग्रह करने पर और आ जाए वहाँ पे आपका क्या होता है, तो वहाँ पे आपका द्वंद्व समास होता है। ऑप्शन बी, ऑप्शन सुख साधन का विग्रह समास आपका कौन सा हो जाएगा, देखो भी, तो ऑप्शन यहाँ पे देखिए सी हो जाएगा, सुख के साधन यहाँ पे तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो यहाँ पे संबंध तत्पुरुष समास का यह जो है, है, ठीक है। और तत्पुरुष समास के उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर हो जाएगा, सुखों के साधन, तो तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका द्वंद्व समास नहीं होगा, ठीक है, द्वंद्व समास नहीं होगा, ठीक है। यहाँ संबंध को बता रहा है तो सुखों के साधन, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। देखिए कर्मधारय समास क्या होता है भाई, इसमें जो है पहला पद क्या होता है संज्ञा, उस सॉरी पहला पद या विशेषण और अंतिम पद क्या होता है संज्ञा होता है, ठीक है। और द्विगु समास क्या होता है, इसमें पहला पद क्या होता है भाई संख्यावाची होता है, ठीक है। और द्वंद्व समास आप जानते हैं जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं उसमें वही जो है द्वंद्व समास होता है, ठीक। तो समास जो है आपके के छह भेद हैं, तो यहाँ पे सी नंबर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं, कहने कि कान का कच्चा होना। अब देखिए आपको व्याकरण बताना है, मुहावरा आया है कान का कच्चा होना, मुहावरे का अर्थ होगा, बताइए सही ऑप्शन आपका हो जाएगा, सही ऑप्शन ऑप्शन आपका कौन सा है, देखिए कहने बहरा होना नहीं होगा, ठीक है। कहने सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना, हाँ बिल्कुल आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। का, कान का कच्चा होना का अर्थ हो जाएगा सुनी सुनाई बातों पर क्या करता है आदमी, विश्वास करना, ठीक है। तो सुनी सुनाई बात पर आप विश्वास नहीं करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहे हैं कि जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकल कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग, इस दोहे में कौन सा अलंकार है? यहाँ पे आपको बताना है, सही ऑप्शन हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, सी नंबर सही हो जाएगा, अर्थांतर न्यास अलंकार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो देखिए अर्थांतर नाश न्यास जो है अलंकार क्या होता है भाई, जब किसी साधारण बात का विशेष बात से तथा विशेष बात का साधारण बात से समर्थन किया जाए वहां अर्थांतर न्यास अलंकार होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला कहना कि देख सुदामा की दीन दशा करुणा करिकै करुणा निधि रोए में कौन सा रस है, आपको यहाँ पर रस बताना है, सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा।
तो कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, इसमें जो है करुणा रस है, ठीक। करेंगे देख सुदामा की दीन दशा, करुणा करिकय करुणा करुणा निधि रोए। तो यहाँ पे देखिए दीन आप जानते हैं दुख दुखी है, तो इन सुदामा की दशा देखकर जो है कृष्ण भगवान बहुत रोए थे। तो देखिए यहाँ पे करुण रस हो जाएगा, यहाँ पर दुख को प्रकट कर रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। और करुण रस का आपको अस्थायी भाव पूछा जाता है, ठीक है, तो क्या होता है, शोक होता है, ठीक। और भी वियोग श्रृंगार यहाँ यहाँ नहीं रहेगा, ठीक है, यहाँ पर किसी को अलगाव नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ मिलने के बाद जो है रोया जा रहा है, ठीक है। और ठीक है, रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या होता है, क्रोध होता है, ठीक है, क्या होता है अभी, क्रोध होता है, ठीक है। और शांत रस का क्या होता है, शांत रस का अस्थायी भाव आपसे बहुत पूछता है, तो ये निर्वेद होता है, ठीक है। आपकी जो है आपके जो यहाँ जो एग्जाम्पल नहीं आए थे, उदाहरण नहीं आए थे, यहाँ सिर्फ आपसे अस्थायी भाव ही चारों शिफ्ट में पूछ लिया गया था, ठीक है। और वियोग श्रृंगार का क्या हो जाए, इसका रति ही होता है, ठीक है, स्थायी भाव, ये जो है श्रृंगार रस का भेद है, ठीक है। यहाँ पे श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं, वियोग श्रृंगार और संयोग श्रृंगार, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि आलंबन और उद्दीपन विभावों के कारण उत्पन्न भावों को बाहर प्रकाशित करने वाले कार्य कहलाते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, अरे विभाव कहलाते हैं कि अनुभाव, कि संचारी भाव या अस्थायी भाव। तो ये क्या कहलाते हैं, राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये अनुभाव कहलाते हैं। ये देखते हैं अगला है, देखते हैं कह रहे हैं कि मिश्र वाक्य है, तो आपको इसमें बताना है मिश्र वाक्य वाला वाक्य बताना है। सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा अभी, ऑप्शन यहाँ सी सही हो जाएगा। उसके पास जो कुछ था वह खो गया, यह जो है क्या है भी यहाँ पे मिश्र वाक्य हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल यहाँ ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको ध्यान दें, आपसे पूछ, पूछा जाता है कि रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं, तो आप बताएंगे रचना के आधार पर जो है वाक्य के कुल कितने भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं। कौन कौन भाई, सरल वाक्य होता है, ठीक है, संयुक्त वाक्य होता है और मिश्रित वाक्य होता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि सरल वाक्य होते हैं जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय होता है उन्हें सरल वाक्य या साधारण वाक्य कहते हैं, ठीक है। जैसे महेश पढ़ता है, ठीक है। और संयुक्त वाक्य क्या है, जिन वाक्य में दो या दो से अधिक सरल वाक्य समुच्चय बोधक अवयवों जैसे और, तथा, परंतु, किंतु आदि से जुड़े हो उन्हें हम संयुक्त वाक्य कहते हैं, ठीक है। जैसे वह सुबह गया और शाम को लौट आया। मिश्र वाक्य आप जानते हैं जिन वाक्यों में एक मुख्य या प्रधान उप, उप प्रधान वाक्य हो और अन्य जो है आश्रित उपवाक्य हो उन्हें मिश्रित वाक्य कहते हैं, ठीक। जैसे कहते हैं यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं। अगर वहीं आपसे पूछ लिया जाए अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं तो आप बताएंगे आठ हुए, ठीक है। और वाक्य के दो अंग होते हैं, एक उद्देश्य और एक विधेय होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
अगला करें कि कतर व्योंत में कौन सा समास है? कतर व्योंत में कौन सा समास है, ये आपको यहाँ बताना है। सही ऑप्शन हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा कौन सा भी, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहाँ जो है क्या अभी, यहाँ इसमें जो है द्वंद्व समास है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, करें वह स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है। सही ऑप्शन आपका यहाँ हो जाएगा। तो क्या भी, तो ऑप्शन ए हो जाएगा, अधीड़ा कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए परित्यक्ता किसे कहते हैं? वह स्त्री जिसे, वह स्त्री जिसे पति ने त्याग दिया है या छोड़ दिया है, उसी को परित्यक्ता कहते, कहते हैं, ठीक। खंडिता किसे कहते हैं भाई? खंडिता किसे कहते हैं? वह स्त्री जिसका पति रात को किसी अन्य स्त्री के पास रहकर प्रातः उसके पास आता है, उसी को बोलते हैं खंडिता, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है। अगला कह रहे हैं कि भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले को कहा जाता है। सही ऑप्शन आपका हो जाएगा। भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले को क्या कहते हैं? सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, भूगर्भवेत्ता कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, कह रहे कि निम्न में कौन सा, निम्न में कौन सा शब्द अनेकार्थक है? तो यहाँ आपको बताना है अनेकार्थक वाला शब्द हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर हो जाएगा। अंबर जो है ये कैसा शब्द है? ये अनेकार्थक शब्द है, ठीक। अंबर शब्द क्या है? अनेकार्थक शब्द है। और इसके अर्थ क्या है भाई? वस्त्र भी होता है, ठीक है, वस्त्र, आकाश, मेघ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है, करें कि वसुंधरा का पर्यायवाची शब्द होगा, सही ऑप्शन हो जाएगा। सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्षिति जो है वसुंधरा का पर्यायवाची शब्द होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। वसुंधरा माने क्या होता है भाई? इसको पृथ्वी भी कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी, अवनी, ठीक है, अवनी, उर्वी, मेदिनी भी कहते हैं, ठीक है, मेदिनी, मेदिनी भी पृथ्वी का पर्यायवाची, इला और धरा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ये इसके पर्यायवाची हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है।
देखिए रत्नाकर किसका पर्यायवाची है भाई? रत्नाकर जो है ये आपका समुद्र का पर्यायवाची है, ठीक है। कलाधर किसका है? कलाधर चंद्रमा का है और दिनकर आप जानते हैं सूर्य का पर्यायवाची है, ठीक है। तो रत्नाकर आप ध्यान रखिएगा समुद्र का पर्यायवाची है। कलाधर किसका है? चंद्रमा का, ठीक है। कहें कि गड़बड़ घोटाला कौन सा शब्द है? तो ये आपको बताना है। सही ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ये जो है कौन सा हो जाएगा भाई? तो ऑप्शन बी हो जाएगा देशज शब्द है, ठीक है। तो देशज शब्द क्या होते हैं? जिन शब्दों की व्युत्पत्ति के बारे में पता नहीं चलता एवं बोलचाल की भाषा में स्वतः निर्मित होते हैं उन्हीं हम देशज शब्द कहते हैं, ठीक है। और देखिए संकर शब्द क्या होता है भाई? वे शब्द जो दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बने होते हैं उन्हीं को हम संकर शब्द कहते हैं, जैसे रेल गाड़ी, ठीक है। रेल क्या हो गया भाई? रेल जो है अंग्रेजी भाषा का शब्द हो गया और गाड़ी जो है क्या हो गया? हिंदी भाषा का शब्द हो गया। तो दो भाषा के मेल से जो शब्द बनता है उसी को क्या कहते हैं? संकर शब्द कहते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं अगला है। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से दिए गए हैं, वाक्य का सही काल वाला विकल्प आपको चुनना है। कहते हैं यदि मैं समय पर स्टेशन पहुंचता तो, तो मेरी गाड़ी ना छूटती। आपको बताना है इसमें किस प्रकार का काल है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हेतु हेतु मद भूतकाल है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। तो हेतु हेतु तो मद भूतकाल किसे कहते हैं भाई? क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि क्रिया भूतकाल में होने वाली थी किंतु किसी कारणवश न हो सकी उसे हेतु हेतु मद भूतकाल कहते हैं, ठीक। तो भूतकाल के कुल छह भेद होते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला है करें कि हिंदी में कारक के भेद हैं, सही ऑप्शन हो जाएगा। तो कितने भेद हैं? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कारक के कुल आठ भेद हैं, ठीक है। कौन कौन से? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध, अधिकरण कारक और संबोधन, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है कि बिहारी हिंदी का विकास किस प्राकृत या अपभ्रंश से माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा, तो ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मागधी अपभ्रंश, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपको सही हो जाएगा। देखिए हिंदी की जो है कुल कितनी उपभाषाएं हैं? पांच हैं, ठीक है, पांच हैं। तो इनसे जो है पूछा जाता है कि किस अपभ्रंश से विकसित हुई है, इनको जरूर याद रखना है। कौन कौन सी है? पू-, पहली है पूर्वी हिंदी जिस जो है अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित हुई है। दूसरी है पश्चिमी हिंदी सौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है। और आपका तीसरी क्या होगी ये बिहारी हिंदी जो मागधी से और राजस्थानी हिंदी शौरसेनी से विकास हुई है इसका, और पहाड़ी हिंदी से खस शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है। तो ये आपको बिल्कुल यहाँ पे याद रखना है। तो इसकी पांच जो है उपभाषाएं हैं, ये किससे विकसित हुई है ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल यहाँ राइट हो जाएगा। देखिए बिहारी हिंदी के अंतर्गत तीन भाषाएं आती हैं, कौन कौन से? भोजपुरी, भोजपुरी, मैथिली, ठीक है, मैथिली, और कौन सी भाई? मगही, मगही, ठीक है, मगही बोलियां आती हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार देखिए, और जो है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत भी तीन आती हैं, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत भी पांच आती हैं। तो पश्चिमी वाली आपसे ज़्यादा पूछा जाता है कि खड़ी बोली बताइए किस उपभाषा के अंतर्गत आती है, तो पश्चिमी हिंदी। तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन कौन से आती हैं? खड़ी बोली जिसे आप कौरवी कौरवी कहते हैं, ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली और बांगरू जिसे हरियाणवी भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन आती है? तीन आती है, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ठीक है। तो इस प्रकार आपको ध्यान रखना है। तो आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।